नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी YouTube channel Prakash edutech में। UP Scholarship 2023-24 जिन छात्रों का फॉर्म वेरीफाई हो चुका है उनके लिए तो अच्छी बात है, उनके तो मौज ही मौज हैं। लेकिन सवाल यह है कि जिनका वेरीफाई हुआ है उनका पैसा कब तक आएगा। साथ ही वे छात्र जिनका फॉर्म अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है और ना ही रिजेक्ट हुआ है, तो उन छात्रों को क्या करना है आखिर, ये बातें भी मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके साथ साथ किसका पैसा कौन से हफ्ते में आएगा ये जानकारी भी देने वाला हूँ। वीडियो को टिल एंड तक वॉच करना। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो या पहली बार वीडियोस को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना, जिससे कि आने वाले समय में कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो फिर देरी किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आपको तो जैसा कि मैंने आपसे बताया था कि देखो अलग अलग छात्रों का फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई हुआ और आज आपको सुबह दस बजे तक चेक कर लेना था। अगर अभी तक आपका फॉर्म वेरीफाई हुआ है तो फिर आप समझ लो कि आपका फॉर्म वेरीफाई है, अदरवाइज़ कहीं ना कहीं आपके फॉर्म पर अंतिम निर्णय नहीं लिया गया है, चूँकि ये रिजेक्शन की तरफ इशारा करता है। तो जिन बच्चों का फॉर्म वेरीफाई हो चुका है, अगर ऐसा शो हो रहा है जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, तो उन बच्चों के लिए अच्छी खबर ये है कि उन बच्चों की जो भी छात्रवृत्ति है वो इकतीस मार्च 2024 के पहले तक उनके खाते में क्रेडिट कर दी जाएगी। ये कंफर्म नहीं होता कि वेरीफाई हो गया तो हंड्रेड परसेंट पैसा ही मिलेगा। हज़ारों की संख्या में ऐसे छात्र होते हैं जिनका फॉर्म वेरीफाई होने के बावजूद भी पैसा छात्रवृत्ति का उनको नहीं रिसीव होता। ये चीज़ आप समझ गए। बाकी का ये तो हो गया वेरीफाई वाला। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका कमेंट आया, चलिए पहले कमेंट की ही तरफ बढ़ते हैं और आपको सही यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्क्स मिसमैच शो कर रहा है, जबकि सस्पेक्ट डॉक्यूमेंट सबमिट किया था कॉलेज में। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका कहना है कि सर अभी तक तो हमारे स्टेटस पर ना ही वेरीफाई हुआ है ना ही रिजेक्ट, तो हम करें तो करें क्या। थोड़ा इंतज़ार कर लो मेरे दोस्त। UP Scholarship का स्टेटस देखना है कि आपका फॉर्म वेरीफाई हुआ है reject, C M help dot in type करके सर्च करना है, पहला इंटरफेस खुल जाएगा और यहाँ से आपको क्या काम करना है, तुरंत UP Scholarship Status 2023-24 पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करके आते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा, जहाँ से आप अपना scholarship का status without any bug without any server problem देख सकते हो। तो जैसे यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे थोड़ा सा वेबसाइट में ग्लिच आ रहा है, लेकिन आपको परेशान नहीं होना है, एक से दो बार ट्राई करना है और आप लोग का जो भी फॉर्म है यहाँ पे देखिए जैसे ओपन हो गया ना, अब आपको अपना scholarship का स्टेटस देख लेना है, बिल्कुल दुरुस्त आप देख पाओगे। समझ गए। आज आपका डेट जो है वो हो गया चौदह तारीख ना, फोर्टीन मार्च आज है, तो आप लोग फिफ्टीन तक का इंतज़ार कर लो। बाकी रिजेक्ट होने के आसार आप समझ लो कि ज़्यादा ही है as compare to verify. Prakash भैया वेरीफाई हो गया, डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट स्टेटस था, बहुत अच्छी बात है।
हाँ, हर बार वेरीफाई होता है और हर बार नहीं आती विदाउट गिविंग एनी रीज़न। तो बहुत मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया ना कि बहुत ज़्यादा केस ऐसा भी आता है कि वेरीफाई होने के बाद भी पैसा उनके खाते में नहीं भेजा जाता। तो वेरीफाई होने का ये मतलब नहीं कि आएगा ही, हाँ संभावनाएं बढ़ जाती हैं, मार्ग प्रशस्त हो जाता है जिसको कहते हैं। सर अभी कॉलेज से वेरीफाई हुआ, स्टेटस ब्लैंक है, स्टेटस कब तक चेंज होगा? तो अगर आपका फॉर्म कॉलेज से वेरीफाई हुआ है और अभी आपका स्टेटस ब्लैंक दिखा रहा है तो स्टेटस आपका कल शाम तक यानी कि पंद्रह मार्च की शाम तक सही हो जाएगा। जिनका वेरीफाई नहीं हुआ है, जिनका वेरीफाई नहीं हुआ है उनको पंद्रह मार्च तक इंतज़ार करना है। अगर आप अपने कॉलेज के टच में हो तो एक बार ज़रूर से बात करना है, समझ गए। बाकी का कुछ आप कर नहीं सकते। भैया मेरा आज फॉर्म वेरीफाई हो गया तेरह तीन दो हज़ार तेईस को, पैसा आ जाएगा? बिल्कुल संभावनाएं हैं। देखो अलग अलग मैं तो कह रहा हूँ, कल भी वेरीफाई का स्टेटस दिखा बच्चों को, परसों भी दिखा, आज भी दिखेगा। सर रिजेक्टेड होने के बाद भी सही नहीं होगा फिर से? देखो अगर रिजेक्ट हो गया तो सही नहीं होगा। अगर आपका पहचान है आप सही करवा दो अलग बात है, लेकिन एक बार अगर आपके फॉर्म पर निर्णय ले लिया गया तो वो बदलता नहीं। तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं। सर प्लीज़ ये बताओ कि पेमेंट कहाँ पे चेक करें scholarship की, कब इनिशिएट होगा? pfms से चेक करना है, उसका वीडियो आपको कल मिल जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लो, क्योंकि अभी चूंकि pfms से कक्षा नौवीं दसवीं का पैसा आ रहा है, ग्यारहवीं बारहवीं का, बहुत जल्द आप लोगों को वीडियो बता दूंगा कि किस तरीके से चेक करना है, किस तरीके से दिखेगा। सब मेरा पेंडिंग है, कल शाम तक का इंतज़ार कर लो, बाकी आ जाएगा बहुत जल्द ही, आप लोगों की संभावनाएं हैं, समझ गए। चलो तो जिनका जिनका फॉर्म वेरीफाई हुआ है उनकी उनके लिए अच्छी बात है, जिनका नहीं हुआ है वो कल तक इंतज़ार कर लें। मान के चलें कि चांसेस न के बराबर हैं फॉर्म वेरिफिकेशन का। तो मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.